तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे जो है मैंने एक न्यू रमी अर्निंग ऐप को ओपन करके रखा है। इस एप्लीकेशन का नाम है rummy SE. तो इस एप्लीकेशन से पैसा विड्रॉ कैसे करना है इसके बारे में बताने वाला हूं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जो है मैंने गेम खेलकर फाइव हंड्रेड रुपीज यहाँ पे विन करके रखा है। अभी इस पैसे को मैं मेरे Bank Account में ट्रांसफर करना चाहता हूं, तो उसके लिए यहाँ पे Bank Account Add कैसे करना है और ये पैसा बैंक में ट्रांसफर कैसे करना है, इसकी पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। जानने के लिए बस वीडियो में लास्ट तक बने रहना। और हाँ फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को एक सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर कर लेना। फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे मैं आप सभी को बता देता हूं, अगर आपको भी rummy SE App को डाउनलोड करना होगा तो इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हो rummy SE App में मेरे अकाउंट में है फाइव हंड्रेड रुपीज। तो इस पैसे को मैं Bank Account में ट्रांसफर करना चाहता हूं, यानी कि विड्रॉ करना चाहता हूं। तो उसके लिए सबसे पहले क्या करना है, आप देख सकते हो विड्रॉ करके यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, तो इस पे आपको ऐसे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मोबाइल वाले ऑप्शन पे आना है। यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई है या नहीं आपको चेक कर लेना है। वेरीफाई नहीं होगा तो सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन पे आ जाना है। यहाँ पे आपको ऐड करना होगा अपना Bank Account. जैसे कि आप देख सकते हो सबसे पहले आईएफएससी कोड, बैंक का आईएफएससी कोड रहेगा, बैंक के पासबुक पे आपको मिल जाएगा। उसके बाद अकाउंट होल्डर नेम, आपके बैंक के पासबुक में जो भी पूरा नाम होगा वही पूरा नाम आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद अकाउंट नंबर और एक आपको ईमेल एड्रेस डाल लेना है। इतना सब कुछ डालने के बाद आपको बस यहाँ पे सबमिट कर लेना है। अभी आप देख सकते हो Bank Account की सारी की सारी डिटेल यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हो यहाँ पे Bank Account की सारी की सारी डिटेल यहाँ पे मैंने डाल दी है, जैसे कि आईएफएससी कोड, मेरा पूरा नाम, मेरा अकाउंट नंबर और एक ईमेल एड्रेस, सब कुछ डाल दिया। अभी आप सभी के सामने आप देख सकते हो सबमिट कर लेता हूं। जैसे मैंने सबमिट किया आप देख सकते हो केवाईसी एप्लीकेशन सक्सेस करके आ चुका है, यानी कि यहाँ पे मेरा Bank Account जो है यहाँ पे ऐड हो चुका है। अभी ये जो मैंने पैसा विन करके रखा है इस पैसे को मैं मेरे Bank Account में ट्रांसफर कर सकता हूं। तो अभी आपको क्या करना है, वापस आपको विड्रॉ वाले ऑप्शन पे आ जाना है। तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा Bank Account की सारी की सारी डिटेल यहाँ पे शो कर रही है। अगर यहाँ पे सही से डाला होगा तो आपको क्या करना है, सबमिट वाले ऑप्शन पे वापस क्लिक कर लेना है। अगर कोई मिस्टेक होगा तो यहाँ से आपको करेक्शन कर लेना है। अभी आप देख सकते हो वापस यहाँ पे मैं सबमिट कर लेता हूँ। जैसे मैंने सबमिट किया तो यहाँ पे इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है।
तो यहाँ पे आपको अमाउंट सेलेक्ट करना होगा कि आप कितना पैसा अपने Bank Account में ट्रांसफर करना चाहते हो। जैसे कि आप देख सकते हो टोटल बैलेंस है 501 रुपीज, उसमें से विड्रॉलेबल बैलेंस है मेरा 318 रुपीज, यानी कि विड्रॉलेबल बैलेंस आपका जितना भी रहेगा उतना ही पैसा आप अपने Bank Account में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 318 रुपीज है, तो यहाँ पे मैं 300 रुपीज को सिलेक्ट कर लेता हूँ। Bank Account को ऐड कर लिया। अभी आप देख सकते हो अमाउंट भी सिलेक्ट कर लिया। अभी विड्रॉ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैंने विड्रॉ वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, हमारा विड्रॉल जो है यहाँ पे सक्सेस हो चुका है। आप देख सकते हो 300 रुपीज यहाँ से मेरे Bank Account में भी ट्रांसफर हो चुका है। दोस्तों 5 मिनट के अंदर पैसा जो है वो मेरे Bank Account में क्रेडिट हो जाएगा। अगर आपको यहाँ पे चेक करना होगा तो क्या करना है, विड्रॉ वाले ऑप्शन पे आ जाना है और यहाँ पे आप देख सकते हो रिकॉर्ड, तो रिकॉर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप देख सकते हो 285 रुपीज सक्सेस करके यहाँ पे आ चुका है, यानी कि ये पैसा जो है वो मेरे Bank Account में क्रेडिट भी हो चुका है। एक मिनट भी नहीं लगा और पैसा जो है वो मेरे Bank Account में क्रेडिट भी हो गया। आप देख सकते हो यहाँ पे सक्सेस करके आ चुका है। तो इस तरह से आप जो है rummy Se App में Bank Account को वेरीफाई कर सकते हो और उसके बाद जीता हुआ पैसा जो है आप बड़ी आसानी से अपने Bank Account में ट्रांसफर भी कर सकते हैं। तो बस दोस्तों आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो को एक लाइक कर लेना, ऐसी और भी वीडियो जानने के लिए चैनल को भी एक सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you दोस्तों।